Tejashwi के लिए मुख्यमंत्री बनना आसान हो जाएगा, ये आप कह रही हैं, तो ये, ये तो मुख्यमंत्री बनाने के लिए अब बनने के लिए उन्होंने पहले घोषणा कर दिया है कि हम आए हैं और मेरे बाद यही संभालेंगे। तो संभालने का मतलब क्या हुआ कि Bihar में मुख्यमंत्री जब वो नहीं रहेंगे तो तेजस्वी चलाएंगे, तो वो कह चुके हैं। इसमें कोई विषय ऐसा नहीं है जिस पर स्पष्ट किया जाए इस बात को। वो तो पहले घोषणा कर रहे हैं। कितना गलत और कितना सही है और कितना केंद्र सरकार के दबाव में काम कर रही है, ये विषय तो समय परिवर्तनशील है, समय बदलेगा। और अभी अगर सीबीआई गलत करेगी, ईडी गलत करेगी तो ये सभी तथ्य सामने आएंगे, लोगों की जनता के बीच में आएंगे। लेकिन जहाँ तक इन एजेंसियों का सवाल है, कहीं ना कहीं किसी पुख्ता साक्ष्य के साथ कार्रवाई होती है।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar ने बीते दिन कहा कि हम तिहत्तर साल के हो गए हैं, अब हम जाएंगे, यानी कि राजनीति से कहीं ना कहीं उन्होंने दूरी बनाने की बात कही है। हालांकि विपक्ष ने तंज कसा है और कहा है कि जब आप चले ही जाइएगा तो ये इंडिया का जो माहौल आप बना रहे हैं किस लिए। हमारे साथ बात करने के लिए हैं आम जनता पार्टी राष्ट्रीय के राष्ट्रीय अध्यक्ष vidyapati chandravanshi। Nitish kumar अब खुल के कह रहे हैं कि अब हम तिहत्तर साल के हो गए हैं, क्या साबित करना चाहते हैं?
देखिए, ऐसा है कि वो तो आपको याद कीजिए कि जिस समय चुनाव लड़ रहे थे 2020 का विधानसभा चुनाव जब लड़ रहे थे तो उन्होंने कहा था कि अब तो हम लोग ये अंतिम चुनाव लड़ रहे हैं, और ये बातें तो कई बार बोल चुके हैं कि अब तो हम लोग का समय बीत चुका है, इसको अब विपक्ष जिस तरह से ले या सत्ता पक्ष जिस तरह से ले, लेकिन यह बात तो आज ही नहीं, वो उस समय से कहते आ रहे हैं जिस समय वो चुनाव लड़ रहे थे 2020 का Bihar में, उसके बाद वो मुख्यमंत्री बने कि अंत भला तो सब भला। तो ये सब विषय वो कहते आए हैं। और अभी जिस परिप्रेक्ष्य में उन्होंने कहा है, उन्होंने कहा कि भाई कागज़ रखिए और इसके भरोसे, सैटेलाइट के भरोसे मत रहिए, सैटेलाइट ध्वस्त हो जाएगा, कागज़ ही आपको जीवित रखेगा। इन बिंदुओं पर उन्होंने प्रकाश डाला है और यह बिंदु वो उनका सोच है, उनका अपना समझ है और लोगों को अवेयर कर रहे हैं। इसलिए ये कोई राजनीतिक बयान नहीं है, भले राजनीतिक चर्चा होने लगी लेकिन ये उनका कोई राजनीतिक बयान नहीं है। वो उन्होंने ये अच्छी बात अपने दिमाग से सोच समझ के जो उनको अच्छा लगा वो कहे हैं, तो इस पर राजनीतिक बयान ये नहीं है मेरे समझ से।
लेकिन ये भी सवाल अब उठ रहा है कि अगर Nitish kumar इस तरीके की बात को कहे हैं तो Tejashwi के लिए मुख्यमंत्री बनना तो आसान हो जाएगा।
देखिए, तेजस्वी के लिए मुख्यमंत्री बनना आसान हो जाएगा ये आप कह रही हैं, तो ये ये तो मुख्यमंत्री बनाने के लिए अब बनने के लिए उन्होंने पहले घोषणा कर दिया है कि हम आए हैं और मेरे बाद यही संभालेंगे। तो संभालने का मतलब क्या हुआ कि Bihar में मुख्यमंत्री जब वो नहीं रहेंगे तो तेजस्वी चलाएंगे, तो वो कह चुके हैं। इसमें कोई विषय ऐसा नहीं है जिस पर स्पष्ट किया जाए इस बात को, वो तो पहले घोषणा कर रहे हैं। जबकि वो सब दिन जिस तरह का आरोप तेजस्वी जी पर लगा, उस आरोप के इससे पहले भी लगा था तो वो हमेशा विरोध करते थे, लेकिन इन सभी बातों को अब वो भूल गए हैं और भूल भाल के अपना वो कह रहे हैं कि तेजस्वी जी ही अब मेरे बाद संभालेंगे, ऐसा उनका कई बार बयान भी आया। तो ये तो कह ही रहे हैं, तो इसमें क्या अब कहना, वो तो स्पष्ट कर चुके हैं इस बात
सीबीआई के द्वारा एक बार फिर से चार्जशीट दायर किया गया है जिसमें लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव का नाम दर्ज है।
को। देखिए, सवाल यह उठता है कि ये तो जांच एजेंसियां हैं देश की, सीबीआई हो, ईडी हो, जांच एजेंसियां हैं। सीबीआई को तो परमिशन लेना पड़ता है स्टेट गवर्नमेंट से, लेकिन ईडी को तो परमिशन लेने की भी ज़रूरत नहीं है। तो सवाल यहाँ पर ये ज़रूर है कि अगर सीबीआई ईडी अभी जो अटैच किया है, छः करोड़ की संपत्ति को उसने अटैच किया है, जैसा हम लोगों ने टीवी और आप लोग के माध्यम से देखा है, तो वो अटैच करने के बाद अब सवाल यह उठता है कि सीबीआई और ईडी कितना गलत और कितना सही है और कितना केंद्र सरकार के दबाव में काम कर रही है, ये विषय तो समय परिवर्तनशील है, समय बदलेगा। और अभी अगर सीबीआई गलत करेगी, ईडी गलत करेगी, तो ये सभी तथ्य सामने आएंगे, लोगों की जनता के बीच में आएंगे। लेकिन जहाँ तक इन एजेंसियों का सवाल है, कहीं ना कहीं किसी पुख्ता साक्ष्य के साथ कार्रवाई होती है। तो अब ईडी द्वारा ज़मीन को अटैच कर लेना और छः करोड़ की संपत्ति अटैच करना, ये बताता है कि कहीं ना कहीं इन लोगों को कोई प्रमाण मिला है ऐसा पुख्ता, जिस कारण कि वो इस तरह की कार्रवाई कर रहे हैं।
एक सवाल यह भी है कि राहुल गांधी की संसद में वापसी हुई है, कांग्रेस काफ़ी जश्न मना रहा है, क्या लगता है आने वाले जो चुनाव है 2024 का आगामी, उसमें कितना भारी अब पड़ सकता है बीजेपी पर?
देखिए, जो जो सवाल आप कर रही हैं कि कितना भारी पड़ सकता है, मेरा ये कहना है कि ये भारी तो पड़ सकता है या नहीं पड़ सकता है, ये तो अभी I N D I A करके ये जो गठबंधन बना है, ये तो बता रहा है कि हम भारी हैं। अब सवाल ये उठता है कि जनता कितना इस इस तरफ ये होगी कि जिस तरह से प्रचारित अभी किया जा रहा है कि भाई सरकार जो है, केंद्र सरकार इतिहास बदल रही है, केंद्र सरकार संविधान बदल रही है, केंद्र सरकार जो ये कर रही है वो कर रही है। तो ये विषय जो है जनता के अगर नज़रों में, जनता अगर सही मानेगी तो समय बदलेगा, जनता नहीं बदलेगी। लोग प्रयास तो कर रहे हैं I N D I बना करके कि सभी विपक्ष को मिला के इतना परसेंट वोट आ करके हम इनको उतार देंगे गद्दी से। लेकिन देखिए सवाल ये उठता है कि इन मुद्दों पर जनता कितना साथ देती है I N D I का, वो आने वाले समय बताएगा कि राहुल गांधी कितना भारी पड़ेंगे। और सबसे बड़ी बात तो यहाँ अभी क्या है आपस में कि इन लोगों का मुखिया कौन होगा ये तय नहीं हो रहा है, ये सबसे पहले तय करने की ज़रूरत है।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो आप सुन रहे थे कि क्या कुछ कहना था आम जनता पार्टी राष्ट्रीय के राष्ट्रीय अध्यक्ष vidyapati chandravanshi का। इस खबर बस इतना ही, बने रहिए news4nation के साथ। धन्यवाद।